तो शेंस्ता के क्रिकेट जो फैंस हैं उनके लिए ये बहुत खुशी की बात कि आज ये मैच भारत बंगलादेश की बीच और क्रिकेट फैंस तो आपके उत्सार देख रहा है हम पहुँच गए माधरावस इंडिया क्रिकेट स्टेडियम पर जहां भारत और बंगलादेश के बीच अंतराश्ची टूर्ट्वेंटी मैच कुछी देर में शुरू होने वाला है ये देखिए फैंस की भीर स्टेडियम के दरवारी का प्रॉप नहीं है और ये सब इंतिजार कर रहे हैं जल्दी से जल्दी इमें स्टेडियम में बुस्ने का मौका मिले स्टेडियम दीरे दीरे प्रिवेस लोगों का शुरू हो गया है और इनकी तैयारी आप देख रहे हैं खिलारियों का उत्सा बढ़ाने की कैसे ये भारतिय किर्पे टीम का उत्सा बढ़ाएं और एक बड़ा मैच देखने तो मिले ये देखिए अब क्या लेके आएं क्या क सबसे अच्छा बना रहे हैं तो देश का तेरंगा जंडा बना रहेगा क्या चाहते हैं इस मैच में चाहते हैं सबसे अच्छा सुभम दिपर को खेलते हुए देखना चाहते हैं लेकिन सुनने में आया है कि वो चोटे लें वो नहीं खेल रहे हैं तो उसके लावा सूर कुमार यादा बोर रिंकु से बालिंग के लिए लिए लग रहा है आपने बहुत क्रिकेट केला है देखिए लिए अच्छा तो अब ही कोई ऐसा खेलाडी है जो आपकी जैसा खेलता हो टीम इंडिया हाँ आपको फेवरिट प्लेयर है सुमन गिल लंबे लंबे चक्के मारता है बिलकुल मारेंगे आज विदेशी खेलाडीयों की कमर तोड़ देते हैं बिलकुल तोड़ देंगे और आज किलेंगे कियों किया बोलती है और सब अच्छा लगेगा आप तो बिल्कुल ऐसे लग रहा है से अभी वी किर्केट खेंटे हो। ये महनत करनी पड़ेगी पसीना बाहना पड़ेगा टैलेंट अपना दिखाना पड़ेगा तो इस स्टेडियम में भी खेल सकते हैं और दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट मैदान में भी जंडा बुलंद कर सकते हैं बसरते ये कि आप अच्छा खेल दिखाईए और यही तो तो चोदर साल बाद ग्वाल्जर में अंतराष्ट्य मैश खिला जाएगा इसको लेकर केंद्र मंत्री जो तरातेत सिंधिया ने कहाए कि ग्वाल्जर के लिए अतियासक पल है पहली बार ग्वाल्जर में कोई T20 मैश होने वाला है मुझे उम्मीद है यहां आज का मैश बह 12 साल बाद ग्वालियर को मिल रहा है श्रीमात माजरा उसंदिया इंटनाशनल क्रिकेट स्टेटियम भव्या रूप का स्टेटियम आज ग्वालियर को सोगात पून रूप से मिल रही है स्टेटियम का लोकारपण और आईपियल की लीग की तरह मध्यपदेश लीग कायोजन इसी वर्ष किया गया था पर आज पहली बार ग्वालियर को T20 भी मिल रही है और ये अपना एक इभिहास आज बनने जा रहा है कल मैंने स्टेटियम का निरेक्शन भी किया और विकिट भी अच्छी लग रही है आउट फिल्ट भी अच्छी लग रही है लगता है एक रो मांचक मैच आज आजायो जित किया जाएगा और भारत में दिश्वराम तोर पर भगवान राम तोरा रावड पर विजए के उससाब करूप में मनाई